प्रिय भक्तों, हनुमत लाल और बाली में एक बार महायुद्ध हुआ था। इस युद्ध के रहस्य के बारे में हम आपको बताएँगे कि युद्ध क्यों हुआ। अगर मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। साथ ही घंटी के निशान को दबाना नहीं भूलिएगा। रामायण में बहुत सारी कथाएँ हैं जो रोचक भी है और शिक्षा देने वाली भी है। उन्हीं में से एक कथा है बाली और महाबली हनुमान जी के बीच हुए युद्ध की। इस रोचक कथा को देखने और सुनने के बाद मनुष्य जाति को यह सीख मिलती है कि हम कितने भी शक्तिशाली हो जाएँ, कितने भी धनवान हो जाएँ, पर हमें घमंड नहीं करना चाहिए। तो आइए अब कथा आपको सुनाते हैं। किष्किंधा के राजा बाली के विषय में तो हम सभी जानते हैं। ऐसा माना जाता है कि बाली और सुग्रीव दोनों भाई ब्रह्मा जी के संतान थे। रामायण के अनुसार बाली को उसके धर्म पिता इंद्र ने एक सोने का हार दिया था। इंद्र द्वारा दिया गया हार बहुत शक्तिशाली था। इस हार को ब्रह्मा जी ने मंत्रयुक्त कर यह वरदान दिया था कि इसको पहनकर बाली जब भी रणभूमि में अपने दुश्मन का सामना करेगा तो उसके दुश्मन की आधी शक्ति बाली को प्राप्त हो जाएगी। इस कारण से बाली लगभग अजेय हो गया था। बाली को अपने बल पर बहुत घमंड था, जिसके चलते वो तीनों लोकों में सभी को युद्ध करने की चुनौती देता रहता था। एक दिन बाली अपने ताकत के मद में चूर एक जंगल में ज़ोर ज़ोर से चिल्ला रहा था, पेड़ पौधों को उखाड़ कर फेंक रहा था और बार बार स्वयं से युद्ध करने की चेतावनी दे रहा था और कह रहा था कि है है कोई जो बाली से युद्ध करने की हिम्मत रखता हो। उसी समय जंगल के बीच हनुमान जी तपस्या कर रहे थे। बाली के ईश्वर से हनुमान जी को राम नाम जप करने में विघ्न हो रहा था और हनुमान जी बाली के सामने जाकर बोले कि हे वीरों के वीर, ब्रह्मा के अंश राजकुमार बाली, आपको कोई नहीं हरा सकता है, पर आप क्यों इस तरह से शोर मचा रहे हैं? हनुमान जी ने बाली से अपने बल पर घमंड न करते हुए राम नाम जाप करने की सलाह दी, जिससे बाली क्रोधित हो गया और अपने क्रोध में बाली ने हनुमान जी को ही युद्ध में चुनौती दे डाली। बाली ने कहा, हनुमान, तुम क्या तुम्हारे प्रभु राम भी मुझको नहीं हरा सकते हैं? अपने प्रभु राम को मुझसे युद्ध करने के लिए बुलाओ। बाली के द्वारा अपने आराध्य श्री राम का अपमान किए जाने से हनुमान अत्यंत क्रोधित हो गए और बाली की चुनौती को स्वीकार कर लिया। तय हुआ कि अगले दिन सूर्योदय के साथ ही दोनों के बीच नगर के बीचों बीच युद्ध होगा।
अगले दिन तय समय पर जब हनुमान बाली से युद्ध के लिए निकलने ही वाले थे कि तभी उनके सामने ब्रह्मा जी प्रकट हो गए। उन्होंने हनुमान जी को समझाने की कोशिश की कि वे बाली की चुनौती को स्वीकार न करें। तब हनुमान जी ने ब्रह्मा से कहा कि हे प्रभु, जब तक बाली मुझे ललकार रहा था तब तक तो ठीक था, पर उसने मेरे प्रभु श्री राम का अपमान किया है, मैं इस युद्ध से अब पीछे नहीं हट सकता। इस पर ब्रह्मा जी ने कहा कि हे हनुमान, ठीक है, आप इस युद्ध के लिए जाओ, पर अपनी शक्ति का दसवां भाग लेकर ही तुम जाना। इस पर हनुमान जी ने ब्रह्मा जी का मान रखते हुए उनकी बात मान ली और अपनी शक्ति का दसवां भाग लेकर युद्ध स्थल पर श्री हनुमत लाल जी पहुँच गए। युद्ध के मैदान में कदम रखते ही वरदान के मुताबिक हनुमान जी की आधी शक्ति बाली के शरीर में चली गई। जैसे ही हनुमान जी की शक्ति बाली के शरीर में प्र, प्र, प्रवेश किया, उसके शरीर में हलचल पैदा होने लगी। उसे लगने लगा जैसे उसका शरीर अभी फट जाएगा। अपनी ये अवस्था देख बाली को कुछ समझ नहीं आया और वो भागने लगा। एक जगह पर जाकर वो रुका, वहीं पर ब्रह्मा जी प्रकट हुए। ब्रह्मा जी ने बाली से कहा कि तुम खुद को दुनिया में सबसे बड़ा ताकतवर समझते हो, लेकिन तुम्हारा शरीर हनुमान की शक्ति का छोटा सा हिस्सा नहीं संभाल पा रहा है। इसके बाद बाली को एहसास हुआ कि वो गलती कर रहा है। उसने हनुमान जी को दंडवत प्रणाम किया और बोला, अथाह बल होते हुए भी आप शांत रहते हैं और राम भजन गाते हैं, और मैं आपके एक बाल के बराबर भी नहीं हूँ और आपको ललकार रहा था। प्रभु मुझे क्षमा कर दीजिए। हनुमान जी ने बाली को क्षमा कर दिया। इस तरह बानर राज बाली का घमंड चूर हो गया। तो दोस्तों, रामायण की ये कथा आपको कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। जय श्री राम, जय हनुमान।